हाइप क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने देखा था कि वर्ष 1906 ईस्वी में किस तरह से मुस्लिम लीग का गठन होता है। उससे पूर्व हमने देखा था 1905 ईस्वी में बंगाल विभाजन। लगातार हम क्रांतिकारियों की गतिविधि पर बात कर रहे हैं और किस तरह से राष्ट्रीय आंदोलन को इन्होंने नेतृत्व दिया और आगे बढ़ाया, इसको समझने का हम प्रयास कर रहे हैं। हमने देखा है कि अठारह सौ पचासी ईस्वी में कांग्रेस की स्थापना होती है और 1905 ईस्वी तक लगातार कांग्रेस जो एक राजनीतिक पार्टी के रूप में उभरी थी, उस पर उदारवादियों का प्रभाव रहता है, उदारवादी जो विचारधारा है उसका प्रभाव रहता है। 1905 ईस्वी में बंगाल का विभाजन होता है और स्वदेशी आंदोलन, बहिष्कार आंदोलन की शुरुआत होती है। वहाँ से क्रांतिकारी गतिविधि को बल मिलता है और क्रांतिकारियों का मनोबल बढ़ता है, क्रांतिकारियों की जो विचारधारा है उसका प्रभाव बढ़ता है। ऐसे में कांग्रेस के अंदर ही एक द्वंद्व की स्थिति उत्पन्न हो जाती है कि आखिर कौन सा विचार, कौन सी विचारधारा कांग्रेस पर शासन करेगा। स्थिति ये होती है कि 1906 ईस्वी में मुस्लिम लीग एक संस्था बनती है, एक राजनीतिक दल के रूप में कांग्रेस की प्रतिद्वंदी बन जाती है, यानी कि कांग्रेस कमजोर होता है। वहां से मुसलमी, मुस्लिम जो है, जो एक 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 महत्वपूर्ण वर्ग था देश के लिए, देश की आबादी का एक बहुत बड़ा हिस्सा था, वह एक अलग विचारधारा लेकर, एक अलग राजनीतिक दल लेकर अलग हो जाता है, जो कि अंग्रेजों की कूटनीति का हिस्सा था और उसमें उसे सफलता मिलती है। उसके बाद हम देखते हैं कि वर्ष 1906 ईस्वी में जब Congress party का कलकत्ता अधिवेशन होता है तो उसमें अध्यक्ष पद को लेकर विवाद शुरू हो जाता है। अध्यक्ष पद के विवाद का मतलब यह था कि आखिर कांग्रेस का नेतृत्व अब कौन करेगा। उग्रवादी या क्रांतिकारी जो विचारधारा थी वो प्रबल हो रही थी। उदारवादी लगातार कांग्रेस की स्थापना से लेकर के निरंतर उस पर अपनी प्रभाव बनाए हुए थे। ऐसे में कांग्रेस की अध्यक्षता को लेकर क्रांतिकारियों ने भी अपनी मांग रखी। उनका यह कहना था कि अब हमारे पक्ष से यानी कि क्रांतिकारी विचार के लोग को भी अध्यक्षता कांग्रेस में मिलनी चाहिए। वर्ष 1906 में कलकत्ता में कांग्रेस का अधिवेशन होता है। इसमें अध्यक्ष पद को लेकर भारी विवाद होता है कि आखिर किस विचारधारा के व्यक्ति यहाँ अध्यक्षता करेंगे। लेकिन इस विवाद को समाप्त करने के लिए दादा भाई नौरोजी को अध्यक्ष बना दिया जाता है। दादा भाई नौरोजी एक सर्वमान्य नेता थे, बुजुर्ग नेता थे और यही कारण है कि जो क्रांतिकारी विचारधारा के लोग थे, जो क्रांतिकारी गरम दल के लोग थे, उन्होंने भी सहजता से दादा भाई नौरोजी को स्वीकार कर लिया और वर्ष 1906 ईस्वी में कलकत्ता अधिवेशन में कांग्रेस कांग्रेस जो है एक बड़े विभाजन से बच गया। लेकिन यह विभाजन से सिर्फ वर्ष 6 में बचा था, बल्कि यह खतरा टला नहीं था। वर्ष 1907 में यह खतरा फिर सामने आता है और सूरत में जो 1907 का अधिवेशन होता है उसमें इसी मत के अंतर के वजह से क्रांतिकारी गुट और जो उदारवादी गुट है उसकी अध्यक्षता को लेकर के कि कौन सा मत प्रभावी होगा, कौन से मत के लोग अध्यक्ष बनेंगे, कांग्रेस का सूरत में विभाजन हो जाता है। इसी कहानी को मैंने जो तथ्यों के माध्यम से बोर्ड पर रखा है, जो सवाल पूछे जाते हैं वह मैंने यहाँ शामिल किया है। अभी मैं आपको ये समझाने का प्रयास कर रहा था कि आखिर कांग्रेस की स्थिति क्या बन रही है। 1907 में Surat में कांग्रेस विभाजित होती है। आप इसको समझ सकते हैं कि 1906 ईस्वी में मुस्लिम लीग का अलग होना, 1907 ईस्वी में जो क्रांतिकारी गतिविधि वाले लोग थे, जो क्रांतिकारियों का बड़ा समूह था, वह अलग हो गया। तो निरंतर जो है कांग्रेस क्या हो रही है, कमजोर हो रही है, जो कि अंग्रेजों का प्रयास था। अंग्रेजों की जो अंग्रेजों की जो कूटनीति थी वो यही थी कि कांग्रेस को लगातार कमजोर किया जाए। तो आइए हम थोड़ा सा और आपको तथ्यों के माध्यम से समझाते हैं इसी बात को। यहाँ मैंने लिखा है कि कांग्रेस का कलकत्ता अधिवेशन वर्ष 1906 ईस्वी, मैंने जिक्र कर दिया, कहानी बता दिया आपको। अध्यक्ष पद के लिए विवाद शुरू हो जाता है दोनों ही दलों में, नरमपंथी विचार और गर्मपंथी विचार के जो लोग थे उनके मध्य विचार विवाद होता है कि हमारा अध्यक्ष तो हमारा अध्यक्ष। अंततः दादा भाई नौरोजी को अध्यक्षता दी जाती है और इस समस्या का समाधान निकाला जाता है। इस अधिवेशन में क्या कुछ हुआ, तो इस अधिवेशन में क्रांतिकारियों ने कुछ प्रस्ताव पारित करवाए जो बहुत महत्वपूर्ण है, और वो प्रस्ताव थे स्वदेशी आंदोलन, बहिष्कार आंदोलन, राष्ट्रीय शिक्षा तथा स्वशासन। ये पूछा गया पूछे गए सवाल है कि कल, कलकत्ता अधिवेशन में कितने प्रस्तावों को क्रांतिकारियों ने या गरम दल के नेताओं ने पास करवाया था, तो चार। वो चार कौन से थे, तो स्वदेशी आंदोलन, बहिष्कार आंदोलन, राष्ट्रीय शिक्षा और स्वशासन, इसको पास करवाया गया। ये पास अगर नहीं होता तो शायद वर्ष 1906 में ही कांग्रेस विभाजित हो जाती। लेकिन कांग्रेस के जो बुजुर्ग नेता थे, जो उदारवादी नेता थे, जो महत्वपूर्ण नेता थे, उनका ये मत था कि किसी तरह कांग्रेस को एकजुट रखा जाए, और यही कारण था कि इन बातों को, इन प्रस्तावों को, क्रांतिकारियों के इन प्रस्तावों को स्वीकृति दे दी गई। तो स्वदेशी आंदोलन, बहिष्कार आंदोलन, राष्ट्रीय शिक्षा और स्वशासन, ये चार प्रस्ताव जो है पारित कर दिए गए कलकत्ता अधिवेशन में। इस तरह से कलकत्ता अधिवेशन काफी महत्वपूर्ण रहा। और इसी अधिवेशन में दादा भाई नौरोजी जो कि अध्यक्षता कर रहे थे, उन्होंने स्वराज की मांग भी प्रस्तुत की थी। बहुत महत्वपूर्ण है यह सवाल पूछा गया है कि दादा भाई नौरोजी ने स्वराज की मांग किस अधिवेशन में प्रस्तुत किया था, तो कल-, कलकत्ता अधिवेशन वर्ष 1906 ईस्वी। तो आप यहाँ ध्यान रखेंगे। अब आइए, ये तो कहानी रही कलकत्ता अधिवेशन की। कलकत्ता अधिवेशन में कांग्रेस विभाजन से बच जाता है, चार प्रस्ताव पारित हो जाते हैं, नौरोजी स्वराज की मांग रखते हैं। अब अगला जो महत्वपूर्ण है अधिवेशन वह है Surat अधिवेशन, और मैंने साथ ही लिख दिया है Surat अधिवेशन और विभाजन वर्ष 1907। मैंने आपको कहानी समझाया शुरुआत में ही। अब देखिए तथ्यों पर, तथ्यों को देखिए, आखिर किन किन बातों पर इन दोनों गरमपंथी और नरमपंथी के बीच मतभेद था, और मतभेद नहीं सुलझने के वजह से ही वर्ष 1907 में Surat में कांग्रेस का विभाजन हो जाता है। तो आइए समझते हैं मतभेद किन किन बिंदुओं पर था। पहला, अध्यक्ष पद के को लेकर विवाद था। <clears throat> अध्यक्ष पद कौन होंगे, अध्यक्ष कौन होंगे, गर्मपंथी या नरमपंथी। दोनों ने अपने अपने उम्मीदवार खड़ा किए थे। क्रांतिकारियों की तरफ से लाला लाजपत राय को रखा गया था, जो कि एक क्रांतिकारी नेता थे, एक गर्मपंथी नेता थे। क्रांतिकारियों की ओर से लाला लाजपत राय को रखा गया था, उदारवादी की ओर से रास बिहारी घोष को रखा गया था। तो दोनों ही पक्ष ने, गर्मपंथी और नरमपंथी ने अपने अपने उम्मीदवार उतारे थे अध्यक्ष पद के लिए। लाला लाजपत राय जो कि गर्म पंथ का नेतृत्व कर रहे थे, वहीं रास बिहारी घोष जो है वह उदारवादियों का नेतृत्व कर रहे थे। आपको थोड़ा सा नाम में ध्यान रखना है कि रास बिहारी घोष और रास बिहारी बोस दो अलग अलग व्यक्ति थे, और रास बिहारी घोष जहां नरमपंथी थे, वहीं रास बिहारी बोस जो है वह गर्मपंथी थे, क्रांतिकारी थे, जिसका जिक्र हम आगे करेंगे भी। तो ये ध्यान रखिएगा, आपको कंफ्यूजन ना हो। अब देखिए, दोनों ने अपने अपने अध्यक्ष पद के लिए उम्मीदवार सामने किए। अधिवेशन के स्थान को लेकर भी विवाद था। एक विवाद तो था अध्यक्ष कौन होगा, दूसरा कि कहां पर होगा यह अधिवेशन, यानी कि वर्ष 1907 में कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ होगा। तो जो गर्म दल के नेता थे उनका कहना था कि यह नागपुर में किया जाए, और नागपुर में करने का इनका उद्देश्य था इसलिए क्योंकि वो जो क्षेत्र था नागपुर और महाराष्ट्र का जो एरिया था वो क्रांतिकारियों का मुख्य एरिया था, क्रांतिकारियों का गढ़ बना हुआ था। इसलिए चाहते थे कि यदि नागपुर में कांग्रेस का अधिवेशन होता है 1907 का, तो हमारा प्रभाव ज्यादा होगा, हमारी बातें ज्यादा ज्यादा मानी जाएंगी। तो इसीलिए क्रांतिकारियों का विचार था कि नागपुर में यह अधिवेशन हो। वहीं उदारवादियों का था कि यह Surat में इसका अधिवेशन हो, क्योंकि इनका जो, इनके गुट के जो लोग थे वो इस तरफ गुजरात में ज्यादा थे। तो एक विवाद यह था, एक विवाद अध्यक्ष वाला। अब अगला देखिए, एक और विवाद था। एक विवाद यह था कि जो क्रांतिकारी, उग्रवादी या गर्मपंथी लोग थे वह चाहते थे कि स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन जो चल रहा था 1905 के बंगाल विभाजन के बाद, उस आंदोलन को राष्ट्रव्यापी बनाया जाए, यानी कि संपूर्ण राष्ट्र में इस आंदोलन को प्रचारित प्रसारित किया जाए और इसका विस्तार किया जाए। वहीं उदारवादी यह चाहते थे कि नहीं, यह बंगाल विभाजन का मसला है और बंगाल विभाजन के प्रति उत्तर में शुरू हुआ है स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन, तो इसको जो है सिर्फ बंगाल तक ही सीमित रखा जाए। तो इस आंदोलन को लेकर भी दोनों में, यानी गर्म पंथ और नरम पंथ में मतभेद था। तो एक मतभेद यह भी था। उसके बाद एक मतभेद था प्रिंस ऑफ वेल्स के भारत आगमन को लेकर। प्रिंस ऑफ वेल्स भारत आ रहे थे, जो राजकुमार थे ब्रिटिश, वो भारत आ रहे थे इसी समय। तो इनके आगमन पर इनका स्वागत हो या इनका विरोध हो, तो इस पर भी दो मत था। जो गर्म पंथ के लोग थे, जो उग्रवादी और क्रांतिकारी विचारधारा के लोग थे, उनका कहना था कि ये ब्रिटिश है, प्रिंस प्रिंस ऑफ वेल्स, इसका भारत में पुरजोर विरोध किया जाए। वहीं उदारवादियों का कहना था नहीं, इनका विरोध न किया जाए, इनका स्वागत किया जाए। तो इस बात को लेकर भी मतभेद था। अंततः क्या हुआ? अंततः रास बिहारी घोष, जो कि उदारवादी नेता थे रास बिहारी घोष, उनको अध्यक्ष पद दिया गया और इसी अध्यक्षता के वजह से Surat में अधिवेशन भी हुआ और Surat में ही कांग्रेस दो भागों में विभाजित हो गई, यानी कि एक नरमपंथी और एक गर्मपंथी। तो इसे ही हम लोग suratvibhajan कहते हैं। Surat में ही हुआ, रासबिहारी घोष उदारवादियों के नेतृत्व में यह हुआ अधिवेशन, और चूंकि उदारवादियों के नेतृत्व में हुआ इसीलिए जो उग्रवादी विचार के लोग थे, जो गर्म पंथ के लोग थे, वो कांग्रेस से अलग हो गए और कांग्रेस विभाजित हो गई। अप्रैल 1908 ईस्वी में कांग्रेस ने इलाहाबाद में एक बैठक किया और एक नवीन संविधान और कुछ नए नियमावली का प्रवेश कराया ताकि कांग्रेस को मजबूत किया जा सके। और ये जो नियमावली और नए जो संशोधित संविधान लाए गए वर्ष 1908 में इलाहाबाद में, उसको जो अनुमोदित किया गया वह किया गया मद्रास अधिवेशन में उसी वर्ष, वर्ष 1908 का जो मद्रास अधिवेशन दिसंबर में आयोजित हुआ, उसमें इन सभी नियमों को, संशोधित नियम और संविधान को क्या किया गया, अनुमोदित कर दिया गया। तो ये महत्वपूर्ण कुछ घटनाएं थी जिसको मैंने आपको समझाया कि वर्ष 1906 के अधिवेशन और 1907 के अधिवेशन का क्या कुछ निष्कर्ष रहा और किस तरह से कांग्रेस का जो स्वरूप है वो बदलता गया, निरंतर यह कमजोर होता चला गया। अब आइए कुछ और घटनाक्रम है वहीं से। दिल्ली दरबार, दिल्ली दरबार का आयोजन 1911 ईस्वी में हुआ था। यह तीसरा दिल्ली दरबार था। इससे पहले भी दो बार दिल्ली दरबार का आयोजन हो चुका था, वर्ष 1877 ईस्वी में पहला और वर्ष 1903 ईस्वी में दूसरा दिल्ली दरबार आयोजित हुआ था। तीसरा दिल्ली दरबार जो है यह वर्ष 1911 ईस्वी में आयोजित किया गया था। तो अच्छा, यहाँ प्रिंस ऑफ वेल्स के आगमन की मैंने बात की है, तो यह घटना 1905 की है। 1905 में प्रिंस ऑफ वेल्स भारत आ रहे थे, तो उनके विरोध और समर्थन को लेकर ये विवाद था। अब आइए दिल्ली दरबार पे बात कर रहे हैं हम। तीन दिल्ली दरबार आयोजित हुए, एक 1877 में, दूसरा 1903 ईस्वी में और तीसरा 1911 ईस्वी में। 1911 वाला बहुत महत्वपूर्ण है आपके लिए, समझना आवश्यक है। दिल्ली दरबार का मतलब क्या है? जो ब्रिटिश क्राउन होते थे, जो वहाँ के राज, महा, जो वहाँ की महारानी होती थी, जो वहाँ के शासक होते थे, उनका भारत आगमन होता था, तो उनके स्वागत के लिए ये सारे प्रबंध किए जाते थे, तो इसको दिल्ली दरबार कहा जाता था। तो 1911 में जो दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया वह 12 दिसंबर 1911 ईस्वी को दिल्ली में सम्राट जॉर्ज पंचम, ये ब्रिटिश सम्राट थे, और उनकी महारानी महारानी मैरी के स्वागत के लिए इसे किया गया था। और उस समय के जो गवर्नर थे भारत के, वो थे लॉर्ड हार्डिंग। लॉर्ड हार्डिंग का जो समय काल था वो वर्ष 1910 से लेकर के 1916 ईस्वी मैंने लिख दिया है। तो लॉर्ड हार्डिंग जो है 1910 से 1916 तक रहे थे गवर्नर जनरल, और उन्हीं का यह कार्यकाल था जब जॉर्ज पंचम और उनकी महारानी, उनकी पत्नी मैरी भारत आ रही थी 12 दिसंबर 1911 ईस्वी को। <clears throat> इनका आगमन होता है दिल्ली में, और दिल्ली में आगमन होने के बाद जो क्रांतिकारियों की लगातार गतिविधि थी उसको ध्यान में रखते हुए बंगाल विभाजन के खिलाफ जो विरोध आंदोलन था, जो स्वदेशी आंदोलन और बहिष्कार आंदोलन था, उसको समाप्त करने के लिए सम्राट ने क्या किया था, तो बंगाल विभाजन को रद्द कर दिया। वर्ष 1911 में बंगाल विभाजन को रद्द कर दिया, एक बड़ा निर्णय था इनके द्वारा, रद्द कर दिया गया। और दूसरा जो एक महत्वपूर्ण निर्णय लिया गया इसमें वह यह था कि भारत की राजधानी जो कलकत्ता थी उसे स्थानांतरित कर दिल्ली कर दिया गया। तो वर्ष 1911 में ही भारत की राजधानी कहाँ बनी, दिल्ली बन गई। तो ये सब जॉर्ज पंचम और महारानी मैरी के आगमन और उनके द्वारा किए गए उद्घोषणा के आधार पर किया गया था।
एक क्रांतिकारी घटना बहुत महत्वपूर्ण है। 23 दिसंबर 1912 ईस्वी को, 23 दिसंबर 1912 ईस्वी को लॉर्ड हार्डिंग जो है वह दिल्ली में घूम रहे थे, चांदनी चौक से गुजरने वाले थे। यह बात, इस बात की जानकारी क्रांतिकारियों को थी, इसीलिए 23 दिसंबर 1912 ईस्वी को लॉर्ड हार्डिंग के काफिले पर क्रांतिकारियों ने बम फेंक दिया और इस काफिले में हार्डिंग भी घायल हुए थे और बहुत सारे पुलिस जो, जो रॉयल पुलिस थे वो घायल हुए थे, हालांकि जान किसी की नहीं गई थी। तो अब देखिए इसमें जो घटनाएं घटी इसमें कौन शामिल थे, ये बहुत महत्वपूर्ण है आपके लिए। तो इसमें जो मुख्य किरदार था वह रास बिहारी बोस का था। देखिए वहां पे रास बिहारी घोष है, मैंने पहले ही कहा रास बिहारी घोष उदारवादी थे और रास बिहारी बोस जो है वह गर्मपंथी थे, क्रांतिकारी थे। तो इस घटना के मुख्य जो नायक थे वो रास बिहारी बोस और सचिन सान्याल थे। ये इन दोनों ने नेतृत्व दिया था। इस, इसी को दिल्ली षड्यंत्र कहते हैं। ये जो दिल्ली में घटना हार्डिंग के काफिले पर बम फेंकने की घटना हुई थी वर्ष 1912 ईस्वी में, इसको क्या कहते हैं, दिल्ली षड्यंत्र कहते हैं। सवाल पूछा जाएगा, मैंने शायद यहाँ नहीं लिखा है लेकिन आप इसको नोट कर लेंगे। इसी घटना को दिल्ली षड्यंत्र कहते हैं। तो सचिन सान्याल और रास बिहारी बोस के नेतृत्व में क्या किया गया, बम फेंका गया। इनमें, इसमें और भी सदस्य शामिल थे जैसे बसंत विश्वास, अमीर चंद, अवध बिहारी और बाल मुकुंद, ये भी शामिल थे इस क्रांतिकारी घटना में, इस दिल्ली षड्यंत्र में। और बाद में अंग्रेजों ने जब कार्रवाई किया तो अंतिम जो चार हैं उनको फांसी की सजा दे दी गई। बसंत विश्वास, अमीर चंद, अवध बिहारी और बाल मुकुंद को अंग्रेजों ने फांसी की सजा दे दी, जबकि रास बिहारी बोस जो है वह बच के निकल गए और वो वहां से भारत छोड़कर जापान चले गए। तो ये कुछ घटनाक्रम है जो मैं आपको आज समझाना चाह रहा था। ये क्रांतिकारी गतिविधियां हैं और कांग्रेस का जो स्वरूप लगातार परिवर्तित हो रहा है, यह मैं आज समझाने का आपको प्रयास कर रहा था। अब यह क्लास निरंतर रहेगा और क्रांतिकारी गतिविधियों को हम आगे बढ़ाएंगे और फिर वर्ष 1919 से 1915 में ही गांधी जी का प्रवेश होगा और वहां से फिर हम उन्नीस सौ, 1917 ईस्वी में जो चंपारण सत्याग्रह से शुरू होता है वहां से फिर हम गांधी जी को लेकर आगे चलेंगे और फिर देखेंगे किस तरह से असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन और फिर भारत की आज़ादी किस प्रकार से होती है। तो यह चलता रहेगा। आप लगातार हाइप क्लासेस पे बने रहिए, वीडियोज को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।